So hello friends, आप देख रहे हैं Cricket SuperFans, मैं हूं रफी। तो फिलहाल इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच Series खेली जा रही है। यह Series तेईस जनवरी दो हज़ार बाईस को खत्म होने वाली है, लेकिन साउथ अफ्रीका Series खत्म होने के तुरंत बाद ही टीम इंडिया को एक और जबरदस्त Series खेलनी है। जी हां, वेस्ट इंडीज वर्सेस इंडिया के बीच काफी रोमांचक, काफी जबरदस्त Series भारत में ही खेली जाएगी, क्योंकि वेस्ट इंडीज की टीम भारत का दौरा करने वाली है, यानी कि West Indies tour of India दो हज़ार बाईस, जहां वेस्ट इंडीज के भारत दौरे पर सबसे पहले तीन ओ डी आई मैचों की Series खेली जाएगी, उसके बाद आखिर में तीन टी ट्वेंटी मैचों की Series खेली जाएगी। अब जहां वेस्ट इंडीज की टीम ओ डी आई और टी ट्वेंटी फॉर्मेट की one of the best team मानी जाती है, अब वेस्ट इंडीज की टीम में एक से बढ़कर एक विस्फोटक बल्लेबाज मौजूद हैं। इस टीम में कई सारे सिक्सर किंग मौजूद हैं और इसी कारण जब भी वेस्ट इंडीज की टीम कोई भी Series खेलती है तो उस Series का रोमांच काफी ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि वहां पर छक्के और चौकों की बरसात देखने को मिलती है। और खासतौर पर टी ट्वेंटी Series की जब बात आती है, अब ऐसे में इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज के बीच तीन ओ डी आई और तीन टी ट्वेंटी मैचों की Series खेली जाएगी। तो यह Series छह फरवरी दो हज़ार बाईस से ही शुरू होने वाली है, जो बीस फरवरी दो हज़ार बाईस तक खेली जाएगी पूरी Series. अब यह पूरी Series भारत में होगी और सबसे पहले तीन ओ डी आई मैचों की Series ही खेली जाएगी। तो ओ डी आई मैचों की Series के लिए भारतीय टीम का प्रोबेबल टीम स्क्वाड आ चुका है कि आखिर किन किन खिलाड़ियों को वेस्ट इंडीज के खिलाफ टीम में शामिल किया जाएगा, क्योंकि rohit sharma की इस Series में वापसी होने जा रही है। rohit sharma ओ डी आई और टी ट्वेंटी Series में कप्तानी करने वाले हैं। इसके अलावा और भी कई शानदार खिलाड़ियों की वापसी होगी वेस्ट इंडीज के खिलाफ इस Series में। तो इस वीडियो में आगे पूरी विस्तार से टीम इंडिया के स्क्वाड आपको बताने वाले हैं, वनडे सदस्य टीम स्क्वाड आपको दिखाएंगे और बता सकते हैं। तो अब बिना देरी के चलिए बात करते हैं वेस्ट इंडीज के खिलाफ होने वाली सबसे पहले तीन ओ डी आई मैचों की Series के लिए क्या होगी भारतीय टीम, जो कि यहाँ पर भारतीय टीम का संभावित टीम स्क्वाड आ चुका है कि किन किन खिलाड़ी को वेस्ट इंडीज के खिलाफ ओ डी आई Series के लिए टीम में शामिल किया जाएगा। वनडे सदस्यीय टीम है जो कि ये प्रोबेबल टीम स्क्वाड है। तो नंबर एक पर rohit sharma जिनकी वापसी होने जा रही है और कप्तानी भी करते हुए दिखाई देंगे। नंबर दो पर के एल राहुल वाइस कैप्टन, जबकि Virat kohli भी खेलेंगे इस Series में। शिखर धवन, ऋतुराज गायकवाड़, जबकि श्रेयस अय्यर और सूर्यकुमार यादव को भी टीम में शामिल किया जाएगा। जबकि विकेट कीपर के तौर पर ऋषभ पंत और ईशान किशन को भी टीम में शामिल किया जा रहा है रिपोर्ट्स के अनुसार। तो वहीं वेंकटेश अय्यर बतौर ऑलराउंडर खेलेंगे। तो वहीं रविंद्र जडेजा की Series में वापसी होने जा रही है, जबकि शार्दुल ठाकुर, रविचंद्र अश्विन, युजवेंद्र चहल को भी टीम में शामिल किया जाने वाला है। तो वहीं बतौर तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी, भुवनेश्वर कुमार, प्रसिद्ध कृष्णा को टीम में शामिल किया जाने वाला है रिपोर्ट्स के अनुसार। तो वहीं मोहम्मद सिराज और दीपक चहर, इन दो में से किसी एक को शामिल किया जा सकता है। तो वेस्ट इंडीज के खिलाफ ये रहा भारतीय टीम के वनडे सदस्य टीम स्क्वाड, जो कि ये प्रोबेबल यानी कि संभावित टीम स्क्वाड है। ऑफिशियली आधिकारिक तौर पर बी सी सी आई ने अभी तक जारी नहीं किया है, लेकिन रिपोर्ट्स के अनुसार इन्हीं सभी खिलाड़ियों को टीम में शामिल किया जाएगा वनडे मैचों की Series के लिए। आपके अनुसार किन खिलाड़ी को मौका मिलना चाहिए और किस खिलाड़ी को नहीं, कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए।